श्री गुरुवे नमः। नमस्कार, मैं सूरज मिश्रा आप लोगों का एस्ट्रो गुरु astro tak पर आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। ये आज तक का astro tak विशेष प्रोग्राम आपके पास धर्म और ज्योतिष से जुड़ी विशेष जानकारियों को लेके आता है। जी हाँ, आज हम बात करेंगे कर्क राशि वाले जातकों के धन लाभ, कर्क राशि वाले जातकों को मां लक्ष्मी की कैसे उनके ऊपर असीम अनुकंपा हो, कैसे वो आर्थिक समस्याओं से दूर रहें। लगातार प्रश्न आते रहते हैं, गुरुजी मेरे घर ये प्रॉब्लम बना हुआ है, आर्थिक समस्याओं से मेरा बिजनेस, मेरा अन्य चीज अत्यधिक समस्याओं में रहती है। और एक बात बहुत सत्य है, जहां महालक्ष्मी होती है वहां समस्याएं भी कम होती है। तो आज हम वो उपाय बताएंगे जिस उपाय के माध्यम से आप महालक्ष्मी जी के असीम अनुकंपा के पात्र बन सकते हैं। और ये उपाय प्रयोगात्मक प्रयोग किया गया है और प्रयोग करके इसका रिजल्ट लगभग 90% रिजल्ट इसका प्राप्त हुआ है कि कर्क राशि वाले जातक पर यह प्रयोग किया गया। और इस प्रयोग, क्योंकि यह पुस्तकों में इसकी चर्चा मिली, तो चर्चा मिलने के बाद हमने कहा, सोचा कि चलो इसको देखते हैं, और देखने के बाद इसका पूरा फल मैंने देखा लोगों को प्राप्त करते हुए। मैंने अपने परिवार में भी कर्क राशि वाले जातकों पर कोई यह करने को कहा और उनको भी यह फल की प्राप्ति हुई। तो मैंने सोचा कि क्यों नहीं मैं आप astro tak के माध्यम से आप लोगों तक ये चीज पहुंचाऊं। तो आज आइए, कर्क राशि वाले जातक अपनी आर्थिक समस्या दूर करना चाहते हैं तो क्या करना चाहिए उनको। देखिए, कर्क राशि वाले जातक तो सबसे पहले मां लक्ष्मी और भगवान विष्णु की पूजा करें, पंचोपचार से पूजा करें, धूप दीप नैवेद्य दें। इसमें दो तीन चीज का बड़ा ध्यान रखना है। संध्या काल में आपको पीपल वृक्ष, यदि आसपास पीपल वृक्ष हो तो पीपल वृक्ष के नीचे जाकर पंचमुखी दीप जलाएं, वो भी तिल के तेल में। जी हाँ, तिल के तेल में पंचमुखी आपको दीपक जलाना है। वहां दीपक आप जलाएं। और एक और काम करना है, संध्या काल में ही माता को भोग लगाना है। और वो भोग जो लगाइएगा वो मखान से बने हुए खीर का भोग लगाइएगा। जी, माँ को मखान बहुत प्रिय है। मखान से बने हुए, मखान होता है, उससे बने हुए जो खीर होते हैं वो खीर माँ को अर्पित करना है, माँ को भोग लगाना है। भोग में लाल फूल का प्रयोग निश्चित तौर पर आप करेंगे। देखिए, इस प्रकार का यदि आप प्रयोग करते हैं और इस प्रकार से मां को अर्पित करते हैं तो आप देखेंगे कि धीरे धीरे आपकी आर्थिक समस्याएं दूर होने लगती हैं। आपने बिजनेस के लिए कर्ज लिया था और लगातार उस कर्ज की गति बढ़ती जा रही है, इसकी देखिएगा कि आपका आय बढ़ जाएगा और कर्ज की गति कम हो जाएगी।
मतलब लाभ दर लाभ प्राप्त करने लगेगा, जीवन में शांति आने लगेगी। बड़ा सरल और सटीक उपचार है ये। साथ ही साथ एक रामबाण, एक ऐसा प्रयोग, एक मंत्र है, बीज मंत्र है, जिस मंत्र के जाप से आप अपने जीवन में आर्थिक समस्याओं को दूर कर सकते हैं। और बड़ा सरल मंत्र है, परंतु ध्यान रखें, इस मंत्र को जब भी जाप करें तो आपकी चित्त वृत्ति शांत होनी चाहिए, क्रोध की अवस्था नहीं होनी चाहिए और एकाग्र चित्तता बहुत आवश्यक है। यह बीज मंत्र है। मंत्र है ओम क्लीं ऐं श्रीं, ओम क्लीं ऐं श्रीं। जी हाँ, ओम क्लीं ऐं श्रीं, इस मंत्र का जाप करना है। और इस मंत्र का जाप कर्क राशि वाले जातक मोती के माले पर कर सकते हैं, स्फटिक के माले पर कर सकते हैं और कमलगट्टे के माले पर कर सकते हैं। इस माले पर आपको जाप करना होगा 108 बार कम से कम। और जाप करने की मुद्रा जो होगी वो इस उंगली पर होगी। जी हाँ, अक्सर लोग करते हैं इस पर नहीं, तर्जनी पर जाप नहीं किया जाता। तर्जनी प्रत्यक्ष होता है क्योंकि यह बृहस्पति की उंगली होती है, यह प्रमाण होते हैं, यह देखते हैं कि आपने कितना किया। तो आप इस पे करें, अनामिका पर ऐसे घुमाएं, मध्यमा से सहारा दें और इससे इस उंगली को बाहर रखें, यह उंगली टच नहीं करें। इस प्रकार यदि आप 108 बार कम से कम जाप करते हैं तो आप देखेंगे कि आपकी धीरे धीरे घर से आर्थिक स्थिति अच्छी होने लगेगी, दरिद्रता दूर होने लगेगी। आप कर्क राशि वाले जातकों को उसके घर मां लक्ष्मी आए, समृद्धि प्राप्त हो, मैं ऐसे ही मां लक्ष्मी से कामना करता हूं। और आप लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद, साधुवाद, नमः पार्वती पतये। नमस्कार।